तो इसका मतलब आपके sensor में problem हो सकता है तो आप sensor को check किजिए या technician को बुला के मतलब दिखाए कि PCB से PCB या PCB से related problem है तो वो solve करेगा तो यह थी आपको AC proper cooling नहीं कर रहा है या cooling एक दम नहीं कर रहा है तो उसके लिए आम कुछ आपके पास option लेके आए स्माल्टी टेक के YouTube चैनल में आपका एक बार फिट से स्वागत है मैं असुतोष चोबे अपने AC के mechanical light में हूँ और आप जैसा कि अभी देख रहे है गर्मी का AC है वह चाहता है कि हमारी AC proper cooling करे या cooling नहीं कर रहे है या cooling कर भी रही है तो proper cooling जो होनी चाहिए AC की वह cooling नहीं आ रही है तो हम आज बात करने वाले हैं इसी topic पे कि आखिर AC अगर cooling कर रही है तो proper cooling क्यों नहीं कर रही है और नहीं कर रही है तो उसके क्या-क्या region हो सकते हैं क्या-क्या कारण हो सकते हैं हमारी AC सबसे पहले कि क्लाइंट या किसी के घर में जाते हैं चेक करने हैं मुल दिया कि हमारा AC cooling नहीं कर रहा है। सबसे पहले आप AC की supply चेक करेंगे। कि हमारी जो supply AC की होती है, वो AC में पहुच रही है कि नहीं पहुच रही है। अगर AC की supply पहुच रही है तो आपको AC चलना चाहिए। जी हाँ, अगर AC नहीं चल रहा है, तो उसके बाद आपको क्या करना है, तो आपको सबसे पहले उसका compressor चेट करना है, कि compressor चल रहा है कि नहीं चल रहा है, अगर compressor चल रहा है, फिर भी कुलिक नहीं कर रही है, तो problem क्या हो सकती है, तो problem यह हो सकती है कि आपके gas या आपके AC में gas की कम ही हो सकती है या gas नहीं हो सकता है तो problem हम कैसे समझें कि gas की कम ही है या gas नहीं है तो उसके लिए अगर आपका यह compressor motor होता है ये compressor होता है अगर ये चल रहा है और cooling नहीं कर रहा है तो जाहिर सी बात है कि इसमें gas नहीं है लेकिन अगर gas नहीं है तो ये trip कर जाएगा गर्मी के दिनों में अगर compressor में या हमारे AC में gas नहीं होता है तो अगर यह चलेगा तो चलने के बाद तुरंत हीट अप होगा और हीट अप करने के बाद यह ट्रिप कर जाएगा जिससे कि आपकी कुलिंग बंद हो जाएगी फिर आगे हम दूसरा डिसकस करते हैं कि अगर गैस भी है, कंप्रेसर भी चल रहा है, फिर भी कुलिंग प्रॉपर नहीं हो रहा है, तो उसके लिए क्या करना है, तो देखिए हमारे पास जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, यह हमारा एवापरेटर क्वाइल होता है, ठीक है तो हवा ना खीच पाएगा, ना हुआ हवा को बाहर दे पाएगा, जिसकी वाज़से कूलिंग आपको कम समझ में आएगी, तो यह भी एक रिजन हो सकता है, तो आपके घर में अगर AC है, तो उसको हपते, दो हपते में कम से कम air filter को साफ करिए, तो देखिए हमारे सामने यह विंडो AC का जो air filter coil होता कैसा है, हम यह आपको दिखाते हैं, देखिए, यह अभी बहुत चोक था, बहुत गंदी थी, बहुत इस पर dust लगा था, जिसको हम अभी साफ कर चुके हैं, अभी हमने इस AC को service किया है, ठीक है, यह बहुत चोक था, और देखिए अभी कितना clean है, जैसे कि हम अभी आपको split AC का एक हमारे पास filter पड़ा हुआ है, आपके सामने देखिए, हम दिखा रहे हैं, देखिए, कितना dust से भरा पड़ा है, यह पूरा चोक है, जब यह चोक हो जाएगा, तो जाहिर सी बात है, जो blower आपका air खिचेगा, जो सक करेगा, और देगा, व हम पतर करते हैं, कि जैसे माल लिए कि सारी चीजे हो क्या है, फिर भी जो हमारी cooling आ रही है, वो भी proper नहीं आ रही है, तो उसके बाद हमारा आता है, जो condenser coil के बाहर यह आउड़र, यह तो window AC है, या outdoor का जो fan होता है, जो condenser fan यह देखिए, बाहर लगा हुआ है, जो यह गरम हो जाती है, जी हाँ, अगर आपका condenser coil choke है, या अगर यह fan हवा बाहर नहीं कर रहा है, प्रॉपर तरीके से, या आपको प्रॉपर गरम हवा नहीं आ पा रही है, तो आपकी AC cooling नहीं करेगी, तो यह भी एक region है, तो आपको उसमें देखना है, कि हमारा fan चल रहा है, कि नहीं कहां से हो सकता है, तो हमारे पास capillary tube होता है, gas filter होता है, जो choke हो जाते है, choking की वहाँ से, हमारी जो evaporator coil होता है, यहाँ पर वर्फ जमना भी start हो जाता है, जिसकी वहाँ से आप समझ जाएंगे, अगर evaporator coil पर वर्फ जम रहा है, या ice आ रही है, तो आप समझ जाएंगे, कि cooling ह हमारी कम हो रही है, या gas की कमी है, तो आप gas को proper तरीके से या तो top up करा है, या leak find करा के, या choking है, तो choking को flushing करवा के choking दूर करके फिर आप उसमें gas refill करा सकते हैं, फिर आपकी जो cooling होगी वो proper आएगी, इसके बाद भी अगर compressor आपका trip कर रहा है, या बार बार चलके बंद हो जा रहा है, प्रॉपर भी cooling कर रहा है, फिर तुरांत वापस बन्द हो जा रहा है, फिर चल रहा है, फिर बंद हो जा रहा है, तो इसका मतलब आपके sensor में problem हो सकता है, तो आप sensor को चेक कीजिए, या technician को बुला के संस बी से PCB ए PCB से related प्रॉब्लम है तो वो सॉल्व करेगा तो यह थी आपको कि AC प्रॉपर पूलिंग नहीं कर रहा है या कूलिंग एक दम नहीं कर रहा है तो उसके लिए आम कुछ आपके पास आप्सन लेके आए तो आप इसके लिए चेक किजिए या आपको कुछ और भी जनकारी चाहिए इस झाल झाल